आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हल्वा ये मैंने लिए आधा किलो गाजर ये 600 ml दूद है और इसको मैं भी गाजर को साफ करके इसको ग्रेट कर लूगी और दूद मैं गरम करने के लिए रख देती हूं दूद अब उबल गया है मैं गैस बंद कर दे रहे हूं और यहां पे मैं ये कैरट खेट रहे हूं ये मैंने लोहे के कड़ाई लिए है गैस चालो पर दी है इसमें मैं डालूंगी दो चम्मच की दो मतलब ये इतने वहरके ऐसे हैं हुआ है इसके अंदर में ये गाजट चोंद में करेट करके रखी है अब तो नहीं डाल दूगे अब आ हाफिक लीए करां माद besar के चमें परो भाम करें डित कर दो ते की एते हैं पर में traditionally कर दो बड़, कर दो डित कर दो और लो, और टो और है को भी और है और जो रहें नह हम और है कर दो और है कि पांच साथ मिट इसको सेखने के बाद अब मैं इसके अंदर डाने दूद्ध जो मैंने उबाल के रखा था अब इसको बस रख दे रहें और बीच बीच में चलाते रहेंगे कि यह तब तक चलाना है जब तक यह गौड़ा नहीं हो जाएं बराबर नहीं चलाना है बीच बीच में चलाते रहें इसको 40 मिनिट्स हो चुके हैं 40 मिनिट्स के बाद ही ऐसा है अभी बड़ा और टाइम लगेगा इसके बाद ही मुसमें चीनी डालेंगा 45 मिनिट्स हो चुके है इसके मुसमें चीनी यह 1.5 बाद चीनी है चीनी पगल गई है अब इसको तब तक चलाना है जब तक गाड़ा नहीं हो जाए उचीनी डालेंगा से 10 मिनिट्स हो चुके है इसके अदर जाए बेलाइचे पादर जाएब दो चीनी रेलेंगा तक चादर पड़ा रेलेंगा यह जाएब दो आदर पादर पादर अधिर बंद टुन डाउने के लिए रब देया तो गाज़कर हल्वा इस रेड़ी मैंने इसमें नट्स नहीं डाले हैं काजू बादम पिस्ता यह आप चारे तो डाल सकते हैं क्योंकि में मारे यह पसंद नहीं करते खाना थैंक यू फो वाचिंग प्ली सब्सक्राइब मैं चैनल